हमारा आज का टॉपिक है radiation. हमने डिस्कस किया था कि हीट ट्रांसफ़र करता है दो तीन प्रोसेसेस से। हमारा पहला प्रोसेस था Conduction और हमारा सेकंड प्रोसेस था convection, राइट। हमने ये भी डिस्कस किया कि Conduction में आपकी जब हीट पास होती है वो एक एटम दूसरे एटम में वाइब्रेशन करके हीट ट्रांसफ़र करती है। वाइब्रेशन यानी कि मूवमेंट, वो मूव करेगा, उसे हीट एनर्जी मिलेगी तो वो मूव करेगा और वो अगले पार्टिकल को अपना हीट एनर्जी ट्रांसफ़र करेगा। फिर अगला पार्टिकल थर्ड पार्टिकल को हीट एनर्जी ट्रांसफ़र करेगा। हमने डिस्कस किया कि convection ज़्यादातर सॉलिड लिक्विड्स एंड गैसेस में होता है। तो फॉर एग्जांपल आपकी, अ, अगर मान लीजिए ये आपका सूरज है, सूरज आपकी हवा को गर्म कर रही है, ज़मीन को सब ज़मीन को गर्म किया, ज़मीन पहले गर्म हो जाती है, तो ज़मीन के ऊपर की एयर पार्टिकल वो गर्म हो जाएगी। जब एयर पार्टिकल गर्म हो जाएगी तो उसका वेट हल्का हो जाएगा, वो लाइट हो जाएगी और वो ऊपर की तरफ मूव करेगी, तो ऊपर से ठंडी हवा नीचे की तरफ आएगी। This is called convection. तीसरा हम करने जा रहे हैं radiation. Radiation का मतलब है हीट का ट्रांसफ़र होना by electromagnetic waves. Now what are electromagnetic waves? You must understand that electromagnetic waves ज़्यादातर, अम, एक इस तरह का एनर्जी सोर्स होता है जिसमें अपना खुद का इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक फील्ड होता है। इट्स एन एनर्जी सोर्स और एनर्जी वेव्स जिसके पास अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है और अपनी खुद की मैग्नेटिक फील्ड होता है। इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड होता है। We'll talk about it a little later. Electromagnetic waves की खास बात क्या है कि ये एयर में भी पास कर सकती है और ये वैक्यूम में भी पास कर सकती है, यानी कि जहाँ पे हवा नहीं होता है वहाँ पे भी पास कर सकती है, लाइट में भी पास कर सकता है और सॉलिड में भी पास कर सकता है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हर चीज़ के थ्रू पास कर सकती है। अ, ज़्यादातर जब सूरज से हमारे पास लाइट रेज आती हैं, लाइट रेज, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। हीट जो हमें सन से मिलती है, हीट की वेव्स, वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। तो सूरज से मिलने वाली light wave and heat wave, ये दोनों ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का एक एग्जाम्पल है। तो चलिए देखते हैं इलेक्ट्रो, फॉर एग्जाम्पल यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आग जली है। आग अपने ऊपर के, अ, एयर पार्टिकल्स को गर्म कर रही है। ये एयर पार्टिकल्स convection की मदद से ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं और ऊपर से ठंडी हवा नीचे आ रही है और ये नीचे के पार्टिकल फिर, फिर से गर्म हो जाएंगे, ये ऊपर की तरफ जाएंगे। तो जब हम आग के ऊपर अपना हाथ गर्म करते हैं तो ये convection के थ्रू भी करते हैं, और अगर आप दूर, थोड़ा सा दूर बैठे हैं तो इससे, अ, इस आग से, अ, हीट हीट वेव्स हीट वेव्स आपके पास radiation के थ्रू भी आएँगी। तो radiation जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि जो हीट होता है वो इस तरह की वेव फॉर्म में प्रेजेंट होता है जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हमने ये भी डिस्कस किया था हीट और लाइट ये दोनों ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी का एक सोर्स है। तो हीट से जो जो आग से जो एनर्जी है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation के थ्रू भी हमारी बॉडी तक पहुँच रही है। अगर आप कोई लोहे का टुकड़ा रखेंगे आपके पास तो लोहे का टुकड़ा इस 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 एटम को गर्म करेगा, ये वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा, ये अपनी एनर्जी अगले एटम को पास करेगा, वो भी वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा, वो अगले एटम को पास करेगा, वो भी वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा। तो जब आप लोहे के पीस को गर्म करते हैं तो उसमें हीट एनर्जी Conduction के थ्रू जाती है। तो हमने तीन तरह के हीट ट्रांसफ़र के मेथड्स पढ़े। पहला Conduction जो सिर्फ सॉलिड्स में होता है क्योंकि उसके लिए एटम्स का पास पास होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा convection जो एयर और एयर और वाटर में होता है, किसी भी प्रकार की गैस और किसी भी प्रकार के लिक्विड में convection करंट होता है। इसमें एटम्स थोड़े दूर दूर होते हैं तो जब उन्हें एनर्जी मिलती है तो वो ऊपर की तरफ जाते हैं क्योंकि वो हल्के हो जाते हैं, और ऊपर से जो ठंडे ठंडे जो ठंडे ठंडे मॉलिक्यूल्स हैं वो साइड से नीचे की तरफ आ जाते हैं और वो फिर से दोबारा गर्म हो जाते हैं। इस प्रोसेस को हम convection कहते हैं। और radiation का मतलब है कि किसी भी हीट सोर्स से जब वेव्स, हीट वेव्स आप तक पहुंचती हैं तो हम उस प्रोसेस को radiation कहते हैं। We call it radiation. So अगर आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे हम आग के ऊपर पानी गर्म कर रहे हैं तो सबसे पहले ये आग अपने आसपास के इलाके में जो हीट पास करती है वो पास करती है radiation के थ्रू, क्योंकि हीट में हीट वेव्स होती हैं और ये हीट वेव अपने आसपास एनर्जी पास करता है बाय radiation, राइट। दूसरा, ये convection के थ्रू भी हवा को गर्म करती है। जैसे इसके आसपास की हवा पार्टिकल है, ये गर्म होकर ऊपर जाएगी, यहाँ से ऊपर जा रही है और ऊपर से ठंडे पार्टिकल्स नीचे की तरफ आ जाएँगे। तो ये प्रोसेस convection है। इनफैक्ट ये पानी के पार्टिकल्स भी गर्म होकर ऊपर की तरफ मूव करेंगे क्योंकि वो हल्के हो जाएँगे, उनके पास हीट की एनर्जी होगी और ऊपर से ठंडे पार्टिकल्स नीचे की तरफ आ जाएँगे। This is called convection. And finally conduction, यानी कि इस पैन में जो एटम्स हैं वो हीटअप होके वाइब्रेट करेंगे, मूव करेंगे और एक दूसरे को हीट एनर्जी ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही करते हैं। Have a nice day.